Hey guys, good morning, welcome to new video. इस वीडियो में आप सीखेंगे कि प्लस माइनस मल्टीप्लाई और divide किस तरह से किया जाता है जिन नंबरों में पॉइंट लगा होता है, यानी कि बूंदी लगी होती है। तो आइए देखते हैं पहले कि नंबरों को जोड़ किस तरह से सकते हैं जिनमें पॉइंट लगा होता है। तो पहला एग्जाम्पल है 3.2 प्लस 0.4। तो इसको जोड़ने के लिए आपको एक नंबर ऊपर लिखना है, एक नंबर नीचे लिखना है, लेकिन यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि बूंदी एक लाइन में होनी चाहिए, यानी एक सीध में होना चाहिए, यानी बूंदी के नीचे ही बूंदी होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। और दूसरी बात यह है कि 3.2 नंबर ऊपर लिखा है, 0.4 नीचे लिखा है, लेकिन अगर आपका मन है 0.4 ऊपर लिखने का, 3.2 नीचे लिखने का, तो भी लिख सकते हैं, आपका आंसर बिल्कुल सही ही आएगा। तो इसे किस तरह से जोड़ेंगे, जोड़ने का तरीका यह है कि राइट से लेफ्ट साइड का ध्यान रखेंगे, यानी इधर से इधर की तरफ जोड़ा जाता है, यानी कि पहले दो और चार जोड़ेंगे, उसके बाद इन नंबर को जोड़ेंगे इधर से इधर की तरफ। और आप किस तरह से जोड़ें तो उसके लिए क्या करेंगे, दो लिखा है तो दो लाइनें इस तरह से खींचेंगे, उसके बाद चार नंबर इसी में जोड़ना है तो चार लाइनें और खींच दीजिए, एक दो तीन चार, तो चार लाइनें और खींच दी, दो पहले से थी, अब इसको काउंट कर लीजिए, गिन लीजिए कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी छः लाइनें हैं, तो टोटल यहाँ पे छः आएगा। उसके बाद बूंदी के नीचे ही बूंदी लगाना है, इस बात का भी ध्यान रखेंगे। अब थ्री और जीरो जोड़ना है तो जीरो तो कोई लाइन होती नहीं, तो थ्री का थ्री आ जाएगा, तो पहले क्वेश्चन का आंसर 3.6 आ गया। अब अगला एग्जाम्पल है 5.4 प्लस टू, यहाँ पे जो दूसरा नंबर लिखा हुआ है इसमें तो पॉइंट लगा ही नहीं है, और मैंने आपको बताया कि बूंदी के नीचे बूंदी होनी चाहिए, तो इस नंबर में जो टू लिखा हुआ है वो टू फाइव के नीचे लिखे या फोर के नीचे लिखे, ये कैसे पता करेंगे, इसके लिए आपको एक कंसेप्ट को समझना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए पहले से अगर किसी नंबर में पॉइंट लगा हुआ दिखाई दे तो अच्छी बात है, तब तो आप कर लेंगे, लेकिन अगर पॉइंट पहले से ना लगा हो तो आपको ये बात मालूम होनी चाहिए कि हर एक नंबर के सबसे लास्ट में राइट साइड में पॉइंट होता है, और उसके बाद एक ज़ीरो लगाइए, दो लगाइए, तीन लगाइए, जितनी ज़रूरत पड़े उतनी आप लगा सकते हैं। ये दो है तो दो ही रहेगा। तो आपको ये मालूम होना चाहिए हर नंबर के सबसे लास्ट में राइट साइड में पॉइंट होता है, उसके बाद जीरो लगा सकते हैं। तो उसी तरह से ये जो टू है इसके बाद पॉइंट यहाँ पे होगा, तो पॉइंट के नीचे पॉइंट लगाना है तो पॉइंट तो लगा दिया। अब टू इधर है, इधर लगा देंगे, जीरो इसके बाद है तो यहाँ पे आप जीरो लगा सकते हैं, एक लगाइए, दो लगाइए, जितनी ज़रूरत है उतने लगा सकते हैं। अब आप क्या करेंगे, नंबर को उसी तरह से जोड़ लेंगे लाइन को खींच के, तो चार और जीरो मिला के चार आ जाएगा, पाँच और दो मिला के सात आ जाएगा, बूंदी के नीचे बूंदी लगा देंगे। इस तरह से नंबरों को जोड़ा जाता है। आइए अगले एग्जाम्पल को देखते हैं। तो अगला एग्जाम्पल है आपके सामने माइनस का। आपने पहले देखा था प्लस का सवाल, तो प्लस में क्या था हमने आपको बताया, कोई भी नंबर ऊपर लिख सकते हैं, कोई भी नंबर नीचे लिख सकते हैं, लेकिन माइनस करने में आपको जो बड़ा नंबर है उसको ही ऊपर लिखना ज़रूरी है और जो नंबर छोटा है उसको नीचे लिखना ज़रूरी है, तभी आप इसे घटा सकते हैं। अब देखिए फोर में से थ्री घटाना है तो सबसे पहले फोर लाइनें खींचेंगे, एक दो तीन चार, चार में से तीन घटाना है तो तीन लाइनें इसमें से काट दीजिए, एक दो तीन काट दिया, बची कितनी एक, तो एक इसका आंसर आ गया। उसके बाद पॉइंट के नीचे ही पॉइंट लगाएंगे। उसके बाद दो में से जीरो घटाना है तो जीरो का कोई मतलब नहीं है, दो में से जीरो घटाएंगे तो दो ही आएगा, तो इसका आंसर 2.1 आ गया। इस तरह से माइनस किया जाता है। अब देखिए कि मल्टीप्लाई किस तरह से करेंगे, तो मल्टीप्लाई करने के लिए आप फिर से राइट से लेफ्ट साइड में जाएंगे, यानी इधर से इधर की तरफ। तो पहले वन उठाएंगे, वन का ऊपर इधर मल्टीप्लाई करेंगे, फिर टू लेंगे, फिर टू का भी इधर से इधर मल्टीप्लाई करेंगे। तो वन का पहले थ्री मल्टीप्लाई करते हैं तो वन थ्री या थ्री आएगा, वन का ज़ीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो आएगा, वन का टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो टू आएगा। यहाँ पर मैं आपको एक बात ये भी बता दूं कि प्लस और माइनस करने में पॉइंट के नीचे पॉइंट होना चाहिए, लेकिन मल्टीप्लाई करने में पॉइंट आप कहीं पर भी लगाएं या कहीं पर भी लिख सकते हैं, ऊपर नीचे होने की कोई ज़रूरी बात नहीं है। तो इसलिए मैंने देखिए यहाँ पे पॉइंट कहाँ पे लगाया है, इसमें कहाँ पे लगाया है, तो इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो वन का मल्टीप्लाई कर लिया है। फिर उसके बाद दूसरे स्टेप पे जब जाते हैं तो नीचे एक नंबर के नीचे क्रॉस का निशान लगाते हैं यहाँ पर, फिर उसके आगे नंबर को लिखेंगे थ्री। अब टू का इसमें थ्री मल्टीप्लाई करेंगे, टू थ्री या सिक्स होता है, टू का जीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो आएगा, टू का टू में मल्टीप्लाई करेंगे टू टू या फोर होता है तो फोर लिख देंगे। अब इन सब का मल्टीप्लाई कंप्लीट हो गया है तो लाइन खींच के नंबरों को अब जोड़ेंगे। तो जोड़ा कैसे जाता है वो पहले आपने देख लिया है। तो थ्री के नीचे कुछ नहीं है तो थ्री आ जाएगा, जीरो और सिक्स मिला के सिक्स होता है, टू और जीरो टू आएगा, फोर का फोर आ जाएगा। अब आती है बात कि यहाँ पे पॉइंट हम किस तरह से लगाएं। तो पॉइंट के लिए आप क्या करेंगे, नंबर को गिनेंगे किस तरह से, राइट से लेफ्ट साइड में, यानी इधर से इधर की तरफ। तो एक दो, दो नंबर के बाद पॉइंट लगा है तो दो लिख देंगे। यहाँ नीचे वाले में एक नंबर के बाद पॉइंट लगा है तो एक यहाँ पर लिख देंगे। इन सारे नंबरों को जोड़ लीजिए, देखिए दो और एक मिला के कितना होता है तीन। तो टोटल आंसर में तीन नंबर के बाद पॉइंट लगाएंगे राइट से लेफ्ट साइड में, यानी कि एक दो तीन नंबर के बाद यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा। फोर पॉइंट टू सिक्स थ्री इस तरह से मल्टीप्लाई किया जाता है। आइए तो अब देखिए divide किस तरह से करेंगे। तो इसके लिए जो नंबर बाहर लिखा हुआ है इसका पहाड़ा आपको याद होना चाहिए, और इसका पहाड़ा इतनी बार पढ़िए कि अंदर जो नंबर लिखा है उतना नंबर आए या फिर उससे कम आए, मगर उससे ज़्यादा ना आए। तो टू का पहाड़ा हम टू बार पढ़ेंगे, फोर आ जाएगा, वही नंबर आ गया, ठीक है। फिर लाइन को खींच के इसको घटाएंगे तो घटाने पर यहाँ कुछ भी नहीं बचा। घटाने के बाद लाइन को आगे बढ़ा के अगले नंबर को नीचे उतारा जाता है, उतार लिया। अब फिर से इसका पहाड़ा इतनी बार पढ़िए, या तो फाइव आए या फिर फाइव से कम आए। तो टू का पहाड़ा फिर से हम टू बार पढ़ेंगे, फोर आ जाएगा, लाइन को खींच के घटाएंगे, वन बच गया। फिर घटाने के बाद लाइन को फिर से आगे बढ़ा के अगले नंबर को नीचे उतारते हैं, मगर आगे कोई नंबर है नहीं, इसका मतलब ये divide तो आपका कंप्लीट हो गया है। लेकिन इसका आंसर किस तरह से बताएंगे, ये आपका भागफल है, ये आपका शेषफल है। अगर नीचे कुछ भी ना बचा होता तो ये भागफल यही आपका आंसर होता, लेकिन अगर नीचे कुछ बच गया है तब आप इसका आंसर बताएंगे इस तरह से। पहले इस नंबर को लिखेंगे, फिर एक लाइन इस तरह की खींचेंगे और लाइन के ऊपर इस नंबर को लिखेंगे जो नीचे बचा है। उसके बाद लाइन के नीचे वो नंबर लिखेंगे जिससे divide कर रहे थे, तो टू से divide कर रहे थे, टू लिख देंगे और आपके इस divide का एग्जैक्ट आंसर है बाईस सही एक बटे दो। लेकिन अगर आप इस divide को और आगे सॉल्व करना चाहते हैं, इसका आंसर पॉइंट में निकालना चाहते हैं, तो क्या करेंगे, तो घटाने के बाद लाइन को आगे बढ़ा के अगले नंबर को नीचे उतारा जाता है, मगर आगे कोई नंबर है नहीं, तब आप क्या करेंगे, यहाँ पे अपने मन से एक पॉइंट लगाएंगे। जैसे ही पॉइंट लगाया आप यहाँ ज़ीरो लगा सकते हैं। और फिर आप इसका पहाड़ा इतनी बार पढ़िए, या तो टेन आए या टेन से कम आए। तो टू का पहाड़ा हम फाइव बार पढ़ेंगे, टेन आ जाएगा, घटाएंगे यहाँ कुछ नहीं, यहाँ पर भी कुछ नहीं, तो आपका आंसर आ गया है 22.5। अगर आप पॉइंट में निकालना चाहते थे तो इस तरह कर सकते हैं, और अगर सॉल्व नहीं करना चाहते थे तो इस तरह से इसे सॉल्व कर सकते थे। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। मैं फिर हाजिर होऊंगा किसी और नई वीडियो में, जब तक के लिए बने रहिए jak sir के साथ।